जम्मू कश्मीर में आतंकवादी अब आम नागरिकों को निशाना बना रहे हैं। पिछले पाँच दिन के अंदर आतंकवादियों ने सात लोगों को गोलियों से भून दिया। ऐसे में लोग मोदी सरकार पर निशाना साध रहे हैं। लोग पीएम मोदी से सवाल कर रहे हैं कि बीजेपी ने आर्टिकल 370 हटाए जाने को लेकर कहा था कि इससे कश्मीर से आतंकवाद खत्म हो जाएगा। नमस्कार, मैं हूँ दरक्षा मुमताज़ और आप देख रहे हैं दो बोल। पूर्व IAS Surya Pratap Singh social media पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं। इस बार उन्होंने नरेंद्र मोदी सरकार से आतंकवाद को लेकर सवाल कर लिया है। उन्होंने पूछा है कि क्या 370 खत्म होने से आतंकवाद खत्म हो गया है? उन्होंने एक ट्वीट करते हुए लिखा है कि 370 खत्म, आतंकवाद खत्म, यही कहा था। प्लॉट मिले, शादी बनाई क्या? सब हो गया क्या? वहीं एक ट्विटर यूज़र ने भी गृह मंत्री अमित शाह को निशाने पर ले लिया। यूज़र ने लिखा है कि गृह मंत्री जी ने अपने एक बयान में कहा था कि धारा 370 हटने के बाद कश्मीर से आतंकवाद खत्म हो जाएगा। लेकिन मैं उन्हें बता दूँ कि पिछले 48 घंटे में कश्मीर में पाँच शहरियों को आतंकवादियों ने मौत के घाट उतार दिया। तो क्या 370 हटने के बाद आतंकवाद समाप्ति का नारा भी एक जुमला था? यही नहीं, कांग्रेस नेता कन्हैया कुमार ने भी गृह मंत्री अमित शाह से इस्तीफे की मांग कर डाली है। कन्हैया कुमार ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि आतंकियों द्वारा कश्मीर में लगातार आम नागरिकों की निर्मम हत्याएँ की जा रही हैं। घाटी में सुरक्षा और शांति को लेकर सरकार के तमाम दावे अभी तक हवा हवाई साबित हुए हैं। बिना किसी लाग लपेट के आम नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित की जानी चाहिए, वरना अक्षम गृह मंत्री को इस्तीफा दे देना चाहिए। वहीं इस मामले पर कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने भी भाजपा सरकार पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि मैं इन आतंकवादियों की निंदा करता हूँ, जिनकी हत्या हुई है उनको श्रद्धांजलि और उनके परिजनों के लिए संवेदनाएँ। दिग्विजय सिंह ने आगे लिखा है कि पहले कहा था कि नोटबंदी से आतंकवाद खत्म हो जाएगा, फिर उन्होंने कहा कि सीएए और एनआरसी से आतंकवाद खत्म हो जाएगा, फिर कहा 370 हटाने से आतंकवाद खत्म हो जाएगा। भाजपा की जम्मू कश्मीर में अपनाई गई नीति असफल रही है। वहीं इस मामले में एक ट्विटर यूज़र ने लिखा है कि कश्मीर में आतंकी हमले हो रहे हैं, मतलब ना ही नोटबंदी से किसी की कमर टूटी है, ना ही पाकिस्तान थर थर कांप रहा है और ना ही छप्पन इंची आतंकवाद रोकने में सफल हुए हैं। फिर 370 से छेड़खानी का नतीजा क्या निकला? दरअसल 5 अगस्त 2019 को केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने जम्मू कश्मीर को लेकर एक ऐतिहासिक फैसला करते हुए जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देने वाले अनुच्छेद 370 को इस दावे के साथ खत्म कर दिया कि इससे आतंकवाद खत्म हो जाएगा। लेकिन पिछले पाँच दिनों में आतंकियों ने सात लोगों को मार डाला। ऐसे में लोग अब मोदी सरकार को उनका दावा याद दिलाते हुए उनसे सवाल कर रहे हैं। लेकिन अभी जम्मू कश्मीर में आतंकवादी हमलों को लेकर और मारे गए लोगों को लेकर सरकार की तरफ़ से कोई बयान सामने नहीं आया है। आगे की खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे दो बोल। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।